जय हिंद दोस्तों, मैंने आपको पहले भी कहा था कि अमरीकी हथियारों को खरीदना इतना भी समझदारी का काम नहीं जितना कि अमरीकी मीडिया और वहां की सरकार दावा करती है। मेरे हिसाब से अमरीकी हथियार वही खरीदे जिन्हें अपने दुश्मन को सिर्फ उन हथियारों का धाक दिखाना हो, क्योंकि जब इन अमरीकी हथियारों के इस्तेमाल की बारी आती है तो ये हथियार मददगार के बजाय परेशानी ज्यादा लगने लगते हैं। आज मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इजराइल खुद अमरीकी हथियारों को लेकर परेशान हो चुका है और नेतन्याहू फिलहाल बाइडन सरकार पर गुस्सा भी है। अब वो क्यों, चलिए इस वीडियो में विस्तार से समझते हैं। देखिए, आप सभी जानते हैं कि तेरह ईरानी कमांडर्स की मौत के बदले के चलते ईरान और इजराइल में फिलहाल जंग अपने चरम पर है। ईरान ने रात तीन बजे 300 मिसाइल से हमला करके इजराइल के जो मिलिट्री बेसेस को निशाना बनाया, उसे देख इजरायली जनता काफी गुस्से में है। और आप देख सकते हैं कि इजराइल पर इतना बड़ा अटैक कर दिया गया, इजराइल के आयरन डोम भी फेल हुए और इजराइल ने अभी तक ईरान पर कोई भी कार्यवाही नहीं की, जबकि इजराइल के पास चंद मिनटों में सबको डिस्ट्रॉय करने वाले F35 तक मौजूद है। अब इजराइल F35 का इस्तेमाल इसलिए नहीं कर पा रहा क्योंकि व्हाइट हाउस इसकी परमिशन नहीं देता। मैंने आपको पहले भी बताया था कि किसी पर भी हमला करने से पहले आपको व्हाइट हाउस की परमिशन लेनी जरूरी है, खासकर तब जब आप अमरीकी हथियारों का इस्तेमाल कर रहे हो। व्हाइट हाउस का साफ कहना है कि हमारी इजाजत के बिना आप किसी भी मुल्क पर अमरीकी हथियारों से हमला नहीं कर सकते। और देखिए, आज तीन दिन हो गए और इजराइल अपने हथियारों के अलावा किसी भी अमरीकी हथियार का इस्तेमाल नहीं कर पा रहा। इवन आपने भी देखा होगा कि अभी तक यानी इजराइल ने जब से F35 खरीदे हैं तब से लेकर अब तक इन पांचवें पीढ़ी के विमानों से इजराइल ने अपने दुश्मन पर कोई भी बड़ी कार्यवाही नहीं की, जबकि इनकी खरीद पर इजराइल ने बिलियन डॉलर्स खर्च किए हैं। और आज इसी बात का इजराइल को पछतावा है। देखिए, इजराइल ने अब साफ कहा है कि अब अमेरिका हमें F35 को उड़ाने की परमिशन दे या ना दे, लेकिन हम ईरान को लेकर चुप नहीं बैठेंगे। वैसे बात मैं भी समझ नहीं पा रहा कि अमेरिका ईरान को अपना दुश्मन मानता है, उस पर प्रतिबंध भी लगा चुका है, और आज जब इजराइल को अमरीकी हथियारों की सख्त जरूरत है तो व्हाइट हाउस ऐसे मना क्यों कर रहा है? शायद यही कारण होगा कि भारत समय समय पर F35 खरीदने से बचता रहा। वैसे भी अमेरिका के यही नियम भारत के लिए भी लागू होते, क्योंकि जब भारत ने अपाचे को पाक सीमा पर डिप्लॉय किए थे तो व्हाइट हाउस ने बयान जारी करके कहा था कि भारत अमरीकी हथियारों का उचित इस्तेमाल करे और समय समय पर इनकी जानकारी हमसे साझा भी करता रहे। तो अब आप बताइए दोस्तों, भविष्य में अगर चीन पाकिस्तान के साथ हमारी जंग हुई तो क्या सच में अमरीकी हथियार गेम चेंजर साबित होंगे या ये गले की हड्डी बन जाएंगे? आप ही comment करके बताइए। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी जरूर करें। जय हिंद।